About acid value, non volatile content, softening point and solubility in solvent. ठीक है, देखिए कोई भी जब हम लोग पेंट के अंदर टेस्टिंग क्यों करते हैं, पेंट के अंदर किसी भी इंडस्ट्री के अंदर टेस्टिंग जो होती है वो तीन स्टेज पर होती है। सबसे पहले वाले स्टेज, कुछ टेस्ट हम लोग करते हैं जब हमारे पास रॉ मटेरियल किसी दूसरी इंडस्ट्री से आते हैं। सपोज करिए पेंट मैन्युफैक्चरिंग हमारी यूनिट है और पिगमेंट हम बाहर से ले रहे हैं, रेजिन हम बाहर से ले रहे हैं, सॉल्वेंट हम बाहर से खरीद रहे हैं। ये सारी चीज़ें जब हम बाहर से लेते हैं तो अगर हमारा कोई पुराना रिलायबल वेंडर है तो हम अचानक कभी कभी टेस्ट कर लेते हैं। अदरवाइज जब भी हम वेंडर चेंज करते हैं या जब भी कोई नया मटेरियल लेते हैं तो उसकी टेस्टिंग हम लोग करते हैं पेंट में डालने से पहले। तो एक स्टेज हो जाती है रॉ मटेरियल टेस्टिंग। जैसे मान लीजिए पिगमेंट आपने लिया तो पिगमेंट में ऑयल एब्जॉर्प्शन वैल्यू देख लिया, कलर देख लिया, टिंटिंग स्ट्रेंथ देख लिया, ये सब चीज़ें उसकी देख लेते हैं। दूसरी स्टेज होती है जिसको कि हम लोग इंटरमीडिएट टेस्टिंग भी कहते हैं, कुछ जगह पर क्वालिटी कंट्रोल भी कहते हैं इसको। ये बीच वाली स्टेज होती है। सपोज करिए सारे रॉ मटेरियल डाल करके आपने पेंट बनाना चालू कर दिया। अब पेंट थोड़े से स्टेज में जब थोड़ा सा बनने लगता है उस समय हमने सपोज करिए कि ग्राइंडिंग ही देखें कि ग्राइंडिंग इसकी हो गई कि नहीं हो गई। तो ग्राइंडिंग के लिए कि हम लोग हेगमैन गेज से ग्राइंडिंग उसकी चेक करते हैं, तो अगर नहीं हुई है तो उस प्रोसेस को और चलने देते हैं। तो इस प्रकार से कुछ इंटरमीडिएट टेस्टिंग भी होती है जो कि क्वालिटी कंट्रोल, जो उसके प्रोसेस को, फॉर्मुलेशन को सेट करने के लिए हमें ज़रूरत पड़ती है। अगर मान लीजिए उसी स्टेज पर अगर हमें ऐसा लगता है कि कोई कमी है तो उस कमी को हम लोग दूर कर सकते हैं। तो this is during the production of paint हम लोग कुछ टेस्टिंग करते हैं। एक टेस्टिंग होती है, वैसे फाइनली जो हम लोग टेस्ट करते हैं अपने प्रोडक्ट का वो है फिनिश प्रोडक्ट टेस्टिंग। एक बार पेंट बन जाता है, बनने के बाद से जब वो पैकिंग होने के जस्ट पहले उसको हम लोग टेस्ट कर लेते हैं कि अगर हम लोग हर तरीके से सेटिस्फाई हैं अपने प्रोडक्ट से तो फिर हम उसको पैक करते हैं। अगर कोई कमी रहती है तो हम लोग उसको दूर कर सकते हैं तो दूर करेंगे, अगर नहीं दूर कर सकते हैं तो वो पेंट हम लोग थ्रो कर देते हैं। जो अच्छी कंपनियां होती हैं वो उस पेंट को फिर मार्केट में नहीं लाती, या तो सेकंड क्वालिटी के रूप में ले लेती हैं और या फिर थ्रो अवे प्राइस पर उसको सेल कर देती हैं। ठीक है, तो इस तरीके से ये तीन स्टेज होती है हमारी टेस्टिंग की। तो अभी जैसे हम लोग रेजिन पढ़ रहे हैं तो रेजिन में बार बार ये वर्ड आ रहा है Acid value का। तो Acid value के लिए जैसे कि हम लोग एल्किड रेजिन बना रहे थे तो एल्किड रेजिन को हम लोग डिस्चार्ज करते थे जब उसकी Acid value और विस्कोसिटी आ जाती थी। तो Acid value इतना महत्वपूर्ण क्यों है, क्यों हम लोग हर रेजिन के अंदर, जैसे आपने रोजिन का मॉडिफिकेशन देखा था, लाइम से आप मॉडिफिकेशन कर रहे हैं, तो उसके मॉडिफिकेशन में भी आपने महसूस किया कि जब 40 से 60 के बीच में उसकी Acid value आ जाती है लाइम हार्डन रोजिन की, तो उसको आप डिस्चार्ज कर देते हैं। एस्टरगम की जब 6-7 के आसपास आती है तो आप रिएक्शन को रोक लेते हैं। अर्थात Acid value एक हमारा पैरामीटर हो गया जो उसके रिएक्शन को कंप्लीट होना दर्शाता है। किसी भी रेजिन के प्रोडक्शन में ये एक महत्वपूर्ण होता है। इसी प्रकार आयल की भी हम लोग टेस्टिंग करते हैं। आयल में भी जो है Acid value हम लोगों को जानना बहुत जरूरी होता है। दूसरा कंपोनेंट हम लोगों का non volatile होगा। पहले हम लोग देख लें कि Acid value हम लोग कैसे टेस्ट करते हैं, Acid value है क्या। Acid value of a resin is expressed as the number of milligrams of KOH, number of milligrams of KOH or potassium hydroxide required to neutralize the free acid of 1 gram of non volatile material. अर्थात रेजिन का 1 ग्राम जो भी होगा, जो भी सैंपल होगा, चाहे रेजिन हो चाहे ऑयल हो, केवल non volatile. आपने अगर रेजिन का सोल्यूशन बना रखा है किसी सॉल्वेंट के अंतर्गत तो वो 40% सोल्यूशन है, तो केवल 40 ग्राम को हम लोग कंसिडर करेंगे। अगर वो 50% है तो 50 ग्राम को हम लोग कंसिडर करेंगे। तो अगर 1 ग्राम हम लोगों को अगर रेजिन लेनी होती है तो हम उसका 2 ग्राम लेंगे, तब हमारे पास 50% अर्थात 1 ग्राम non volatile मटेरियल मिलेगा। तो इस प्रकार हम लोग KOH के टर्म्स में इसको डिफाइन करते हैं कि 1 ग्राम मटेरियल को न्यूट्रलाइज करने के लिए, उसकी फ्री एसिड को न्यूट्रलाइज करने के लिए हमें कितने ग्राम पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, कितने मिलीग्राम पोटेशियम हाइड्रोक्साइड की हमें जरूरत पड़ेगी। तो basically it is a number, milligram divided by gram, weight divided by weight. तो it is a number, जो नंबर हमें डिनोट करता है Acid value का। तो this is the indication of, ये इंडिकेट करता है reactivity with the basic material. अगर किसी रेजिन की Acid value बहुत ज़्यादा है तो उससे हमें काफ़ी नुकसान होते हैं। जैसे कि जो हम लोग मटेरियल डालते हैं, से फॉर एग्जांपल पिगमेंट, अगर आपने जिंक ऑक्साइड डाल दिया तो zinc oxide is alkaline in nature, तो वो जिंक ऑक्साइड के साथ रिएक्शन कर जाएगा और इस प्रकार वो बेसिक जो पेंट की प्रॉपर्टी होगी उसको चेंज कर देगा। ज़्यादा Acid value वाले जो प्रोडक्ट होते हैं वो हाइग्रोस्कोपिक भी होते हैं नेचर के अंतर्गत, वो मॉइस्चर लेते हैं एटमॉस्फेयर से और इस प्रकार से फिल्म की ग्लॉस को ख़त्म कर देते हैं और फिल्म में बहुत सारे दूसरे डिफेक्ट पैदा कर देते हैं। तो बेसिकली ये है क्या, रिएक्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से देखिए तो this is a resin और this is potassium hydroxide. तो ये पोटेशियम हाइड्रोक्साइड से हम लोग न्यूट्रलाइज करेंगे। यहाँ पर एक चीज़ और देखिएगा कि जैसे आपने अगर Acid value ऑयल की देखनी है तो ऑयल आपको पता है कि oil is a triglyceride of fatty acid. तो यहाँ पर जो ऑयल आपका जुड़ा हुआ है, यहाँ पर ये आपका आपको ध्यान हो स्ट्रक्चर का, इस तरीके से था ये तीनों जगह पर। तो जो फैटी एसिड यहाँ पर जुड़े हुए हैं उनको आप नहीं देख पाएंगे Acid value में, हम केवल उसी फैटी एसिड को देखेंगे जो कि फ्री अवस्था में इसके अंतर्गत पड़े हुए हों, कंबाइंड फॉर्म में ना हो। तो केवल कार्बोक्सिल ग्रुप के साथ ये रिएक्शन करेगा और ये केवल फ्री एसिड को ही ये मेजर कर पाएगा जो Acid value है। तो इसको डिटरमिन कैसे करते हैं Acid value को? Acid value आप समझिए, उसके महत्व को समझिए, उसको डिटर्मिनेशन को देखिए हम लोग कैसे डिटरमिन करते हैं। इसको डिटरमिन करते हैं by titrating a solution of resin in solvent against standardized KOH or NaOH solution using phenolphthalein as indicator। ठीक, कहने का मतलब यह हुआ कि हम लोग एक सॉल्यूशन बनाएंगे रेजिन का किसी सॉल्वेंट में जिसमें वो सॉल्युबल होगा, ठीक है, और उसको हम लोग टाइट्रेट करेंगे स्टैंडर्ड KOH या NaOH के द्वारा। हम देखिए हमारी डेफिनेशन के अंदर क्या आ रहा है, हमारी डेफिनेशन में आ रहा है कि ये पोटेशियम हाइड्रोक्साइड के मिलीग्राम जितना न्यूट्रलाइज करता है। तो यहाँ पर हम NaOH भी ले सकते हैं because 1 mole of KOH is equal to 1 mole of NaOH। ये इक्विवेलेंट होता है, इसलिए हम लोग चाहे NaOH के साथ इसको रिएक्शन करें, न्यूट्रलाइज करें, या KOH के साथ करें, जब भी डिनोट करेंगे हम लोग KOH के रूप में ही करेंगे, ठीक है। तो इसको डिटरमिन करने के लिए जो हमारे पास केमिकल्स हैं, एक तो सैंपल हो गया जो रेजिन का हो गया, ये आपका सैंपल हो गया। KOH या NaOH N/10 इसका एक सोल्यूशन हम लोग बना लेंगे, और N/10 का KOH का N/10 हमारे ख्याल से आप लोग समझते होंगे नॉर्मल सोल्यूशन कैसे बनाते हैं और उसका 1/10 उसका कैसे कर देते हैं। बेंजीन हम लोग लेते हैं, अल्कोहल लेते हैं और फिनोफ्थलीन इंडिकेटर के रूप में लेते हैं, ठीक है। इसके अलावा जो हमें ऑपरेटर चाहिए होता है, एक मेजरिंग सिलेंडर हो गया, एक पीपेट हो गया, ठीक है, ब्यूरेट हो गया, फनेल हो गया, और एक ये अर्दनमेयर फ्लास्क या कोनिकल फ्लास्क जिसको आप कहते हैं, ये हो गया, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं कि 1 ग्राम हम लोग पाउडर्ड, 1 ग्राम पाउडर, अब जैसे रोजिन का निकालना है तो रोजिन ले लिया, अगर रोजिन का नहीं निकालना चाहते हो तो किसी रेजिन का निकालना चाहते हो तो रेजिन ले लिया। एक चीज यहाँ पर जरूर ध्यान दीजिएगा कि यहाँ पर हमने रोजिन जब लिया था तो आपको पता है कि rosin was soluble in alcohol. अगर रेजिन आप लेंगे तो हो सकता है रेजिन आपकी अल्कोहल में सॉल्युबल ना हो, तो आप उस केस में क्या करते हैं, अल्कोहल प्लस बेंजीन क्योंकि रेजिन एरोमेटिक में सॉल्युबल अगर है तो एरोमेटिक के साथ इसको अल्कोहल को हम लोग मिला करके फिर करीब 10% टू 20% अल्कोहल इसमें डाल देते हैं और इसका एक सोल्यूशन, पहले बेंजीन में सोल्यूशन बना लिया उस रेजिन का, उसके बाद उसके अंदर अल्कोहल डाल दिया। अल्कोहल डालने का बेसिक पर्पज ये होता है कि अल्कोहल जो इस रेजिन के अंदर फ्री एसिड्स जो होंगे उस फ्री एसिड को ये अल्कोहल अपने अंदर डिजॉल्व कर लेगा और ये टाइट्रेशन में KOH के साथ टाइट्रेशन में ये उसमें हेल्प करेगा। अदरवाइज बेंजीन का आप टाइट्रेशन नहीं कर पाएंगे क्योंकि KOH जो है पानी में सोल्यूशन बनाया जाएगा, तो पानी और बेंजीन का आपस में कंपेटिबिलिटी नहीं है, तो अगर केवल बेंजीन आप लेते हैं तो ये फ्री एसिड आपको नहीं बता पाएगा। इसलिए हम लोग अल्कोहल और बेंजीन का मिक्सचर लेते हैं। This is then dissolve in 50 ml of neutralize alcohol. आप इसको रेजिन को पाउडर रेजिन लिया, उसको डिजॉल्व कर लिया। डिजॉल्व करने के बाद से इसके अंतर्गत करीब 5-10 ड्रॉप जो है फिनोफ्थलीन की आप इंडिकेटर की डाल देते हैं। डालने के बाद से इसको टाइट्रेट करते हैं N/10 KOH से। अगर एक चीज़ और है, अगर कभी किसी रेजिन के अंदर Acid value बहुत कम हो, सपोज करिए आपको अगर एक Acid value का कोई रेजिन मिल जाता है तो उस केस में आप इसको N/10 की जगह N/100 भी कर सकते हैं, अगर बहुत कम उसके अंदर Acid value है तो, ठीक है। और उसके बाद जब पिंक कलर आपका आ जाता है और 15 से 30 सेकंड तक वो पिंक कलर बना रहता है तो आप समझ लेते हैं कि इसका टाइट्रेशन कंप्लीट हो गया और तब आप ब्यूरेट की रीडिंग को नोट कर लेते हैं, ठीक है। इसको यहाँ पर देखिए कैसे दिखलाया हुआ है। यहाँ पर एक हमने सोल्यूशन बना लिया था उस रेजिन का अल्कोहल और बेंजीन के मिक्सचर में, और इस ब्यूरेट के अंतर्गत हमने भर दिया था KOH के सोल्यूशन को या NaOH के सोल्यूशन को, और उसके बाद से फिर इसको हमने ऐसे टाइट्रेट किया। इसके अंदर हमने फिनोफ्थलीन इंडिकेटर डाल दिया था। फिनोफ्थलीन इंडिकेटर के अगेंस्ट जो है हमने टाइट्रेशन चालू किया, तो ये KOH solution या NaOH solution इसमें जा रहा है, इसमें रेजिन का सोल्यूशन पड़ा हुआ है और फिनोफ्थलीन पड़ी हुई है। एंड पॉइंट के ऊपर आपको पता है फिनोफ्थलीन में जैसे ही ये न्यूट्रल होगा या हल्का सा अल्कलाइन होगा, फिनोफ्थलीन अपना कलर पिंक कलर दे देगी। अदरवाइज फिनोफ्थलीन एसिड के अंतर्गत कलरलेस है और बेस के अंतर्गत ये पिंक कलर देती है। तो इस प्रकार फिनोफ्थलीन इंडिकेटर के रूप में हम लोग इसमें इस्तेमाल करते हैं। तो जैसे ही KOH इसको न्यूट्रलाइज कर देगा, ये आपका इसका पिंक कलर आ जाता है और इस प्रकार उस ब्यूरेट की रीडिंग को हम लोग नोट कर लेते हैं जिस भी जगह पर एंड पॉइंट हमें मिलता है। इसके बाद से Acid value को हम लोग इस फार्मूले में रख करके Acid value को कैलकुलेट कर लेते हैं। तो वॉल्यूम ऑफ टाइट्रेंट, जो ब्यूरेट की रीडिंग आई, शुरू में आपने मान लीजिए आपने 10 से चालू किया ब्यूरेट वॉल्यूम 10 ml से, उसके बाद फाइनली जो है ये आपका 20 ml मान लीजिए आ गया, तो जो ब्यूरेट की रीडिंग हो गई, टाइट्रेंट हो गया, ये आपका 10 ml हो गया, ठीक है। एंड नॉर्मलिटी ऑफ KOH यहाँ पर N/10 आपने लिया हुआ है, तो इसकी नॉर्मेलिटी आपकी 0.1 हो जाएगी।
ठीक है। और 56.1 this is your equivalent weight of KOH। यहाँ पर चूंकि KOH में एक ही वो है तो इसलिए इसका इक्विवेलेंट वेट और मॉलिक्यूलर वेट दोनों बराबर हो जाते हैं। And then this is divided by mass of sample. Sample हमने बताया कि जैसे 1 ग्राम के आसपास ले लीजिए, जो भी आप वजन लेंगे, हो सकता है कि आप जो है 0.67 ले रहे हो, 32, अगर इतना ग्राम भी ले रहे हैं, बट वे it accurately, जो भी आप लेंगे, अगर उसके अंदर Acid value बहुत कम है तो ये थोड़ा सा ज़्यादा ले सकते हैं हम लोग, 2 ग्राम या 3 ग्राम ले सकते हैं। अगर बहुत ज़्यादा है, जैसे कि रोजिन के अंदर मान लीजिए 140 150 के आसपास अगर Acid value है, तो उस केस में आपका 0.5 ग्राम से 1 ग्राम तक आप ये सैंपल आप वजन कर सकते हैं। तो इस प्रकार हम लोग Acid value को कैलकुलेट कर लेते हैं और this is denoted as milligram KOH per gram sample. अगर हम कहते हैं इसकी Acid value 7 है तो इसका मतलब ये हो गया कि 7 milligram of KOH is required to neutralize 1 gram of sample. तो किताबों में आप देखिएगा कि यही Acid value कहा जाता है कि Acid value इसकी 10 है या Acid value 140 है या Acid value 5 है, उसका मतलब यही होता है इतना milligram per KOH per gram of sample. Again the acid value express as milligram of potassium hydroxide per gram of sample. ठीक है, तो इस प्रकार हम लोग Acid value डिटरमिन करते हैं। तो Acid value का ये हमारा टेस्ट हो गया। नेक्स्ट हम लोग टेस्ट करेंगे non volatile content. Non volatile content आप जैसा इसका इंडिकेट कर रहा है, non volatile, एक रेजिन के सोल्यूशन में वोलेटाइल पोर्शन के बाद से जो बचा हुआ पोर्शन है that is called non volatile, अर्थात जो प्योर रेजिन है बगैर सॉल्वेंट के, that will be the non volatile content. Non volatile content हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण होता है। इससे ये हमें पता चलता है कि वो रेजिन या उस पेंट के अंतर्गत कितना सॉलिड पोर्शन है और कितना सॉल्वेंट पोर्शन है। तो इसको हम लोग कैसे देखते हैं, यहाँ पर इसको देखिएगा, इसको हम लोग देखते हैं कि एक पेट्री डिस्क, ये पेट्री डिस्क हो गई, ये पेट्री डिस्क ले लीजिए या हम लोग किसी मेटल का वो भी ले सकते हैं, ये डिपेंड करेगा किस तरीके की रेजिन है। तो इस पेट्री डिस्क को पहले आप एम्प्टी वजन कर लीजिए, यहाँ पर एम्प्टी पेट्री डिस्क को वजन किया हुआ है। उसके बाद इसके अंतर्गत हम लोग रेजिन डाल देते हैं, ये रेजिन यहाँ पर डाला, रेजिन डालने के बाद से फिर इसका वजन कर लिया। तो सपोज करिए इसका वजन W1 आया, इसका वजन W2 आया। इसके बाद रेजिन डालने के बाद से फिर इसको यहाँ ओवन में रख दिया। ओवन में करीब 110 से 120 डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास हम लोग इसको गर्म करते हैं। गर्म करने के बाद से आधे घंटे पौन घंटे बाद हम लोग इसको निकालते हैं। निकालने के बाद से इसको फिर यहाँ पर desiccator में रखते हैं। desiccator आप लोगों ने देखा होगा, desiccator में इसलिए रखते हैं कि ये बहुत गर्म होता है, अगर इसको सीधे हवा में रख देंगे तो ये मॉइस्चर ले लेगा अपने अंतर्गत, इसलिए desiccator में रख करके इसको कूल करते हैं। desiccator में आमतौर पर जो बॉटम में हमारी एनहाइड्रस कोई चीज़ पड़ी रहती है, हाइग्रोस्कोपिक कोई मटेरियल पड़ा रहता है, जैसे कि आप कंसनट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड भी रख सकते हैं या एनहाइड्रस कैल्शियम क्लोराइड भी आप रख सकते हैं, जो कि इसके अंतर्गत मॉइस्चर को वो एब्जॉर्ब कर लेगा। तो मॉइस्चर जो है इस मटेरियल को नहीं लगेगा और ये मटेरियल नॉर्मल टेम्परेचर के ऊपर विदाउट एब्जॉर्बिंग और एब्जॉर्बिंग एनी मॉइस्चर ये आ जाएगा। तो जैसे ही इसका नॉर्मल टेम्परेचर हो जाए फिर इसका वजन ले लेते हैं। सपोज करिए यहाँ पर इसका वजन W3 आ गया, तो W3 dry material है, इसका सॉल्वेंट यहाँ निकल चुका है। अब इस W3 से MT का जब वेट निकाल लेंगे तो that will be the weight of material, वो मटेरियल का वेट हो जाएगा। WT basically the weight of sample before test, ठीक है, अर्थात इसको WT इसको ना कहें, यहाँ पर WT minus W1, अगर इसको W1 dash इसको आप ऐसे कहें तो और क्लियर हो जाएगा ये। Let us take this weight as W, ये W1 हो गया और ये आपका W हो गया, तो W minus W1 this will be your W2। तो ये आपका वेट मटेरियल, जो actual material along with the solvent, उसका वेट हो गया, और this material, the weight of this material is the weight of the dried material. तो W3 minus W1, W3 is the weight of this disc along with the dried material, and W1 is the weight of disc without any this resin or without any material, and WT is the weight of dried material. ठीक है, weight of dried material only. तो इस प्रकार this is the percent non-volatile, that means how much percent is there in a particular resin solution, that particular resin. Next है आपका softening point. Softening point हमने आपको बताया था जो हार्ड रेजिन वगैरह होती है वो किस टेम्परेचर के ऊपर मेल्ट करती है, सॉफ्टन हो जाती है, वो हम लोग कैसे डिटरमिन करेंगे, क्योंकि ये भी ज़रूरी होता है, क्योंकि अगर किसी मटेरियल के softening point बहुत कम है तो वो पेंट के लिए बहुत सूटेबल नहीं माना जाता है, क्योंकि वो गर्मी पा करके वो पेंट हल्का सा पिघल सकता है। तो इसमें हम लोग जो है, जैसे आपको बताया भी था कि रोजिन की softening point कम है और मैलिक पेंटा रोजिन की softening point या मैलिक रेजिन की softening point या लाइम हार्डन रोजिन की softening point आपकी काफ़ी ज़्यादा है। तो रोजिन की जैसे 70-80 के आसपास है और लाइम हार्डन रोजिन वगैरह की आपकी 140 के आसपास हो जाती है। तो हम लोग जिसकी softening point थोड़ी ज़्यादा होती है उसको प्रीफर करते हैं, जिससे कि वो कभी गर्मी में पिघले नहीं या सॉफ्ट ना हो। तो इसको कैसे देखते हैं, इसको देखिएगा। इसके लिए टेस्ट करने का जो मटेरियल होता है ये हमारा ring and ball apparatus होता है। ये देखिए, ये रिंग हो गई और ये बॉल हो गया, तो इसको बोलते हैं ring and ball apparatus में देखते हैं। तो this is ring and ball apparatus, ठीक है। और इसको क्या है, इसकी जो बेसिक कैरेक्टरिस्टिक है distance between ring plate and bottom plate. ये रिंग प्लेट हो गई and this is your bottom plate. तो इन दोनों के बीच में की जो दूरी है ये करीब 25 mm या 2.5 सेंटीमीटर होती है। डाया एट टॉप 17.5 mm, ये किसका होता है? ये जो होता है आपका ये इस मटेरियल, ये देखिए यहाँ पर ये जो रिंग दे रखी है, इसका जो टॉप के ऊपर डाया होता है, अर्थात ये यहाँ पर दिखलाई गई हुई, ये जो डाया होता है this is 17.5 mm, bottom is 15.9। इसका जो बॉटम का ये वाला जो डाया होता है this is your 15.9 mm and height is 6.4। Height ये हो गई आपकी, this is your 6.4 mm and outside dia is 20.6 mm। Outside dia का मतलब ये हो गया कि यहाँ से इस वाले पोर्शन से इस वाले पोर्शन तक, तो इस प्रकार से इसका ये डायमेंशन होता है इस रिंग का, ठीक है। और इसमें एक सेंट्रिक गाइड होती है, सेंट्रिक गाइड हो गई। इसमें 3 पिन आपकी लगी रहती है, जैसे ये दिखलाया हुआ यहाँ पर 3 पिन हो गई आपकी। और इसमें एक हम लोग बॉल लेते हैं, ring and ball method में बॉल होता है जिसका डायमीटर 9.5 mm होता है और वेट जो होता है 2.5 प्लस माइनस 0.05 ग्राम। ये यहाँ पर बिटुमिन की देखने के लिए एक एग्जाम्पल दिया हुआ है यहाँ पर। तो इस प्रकार रिंग एंड बॉल इसमें देखते हैं। अब देखते हैं कैसे हैं, इसको देखिएगा। सबसे पहले इस रिंग के अंतर्गत जो मटेरियल है, जो रेजिन है, उसको मेल्ट करके इस रिंग में भर देते हैं। भरने के बाद से फिर इस रिंग को जो ऊपर हमने आपको प्लेट दिखलाई थी यहाँ पर इसमें रख देते हैं, इसके अंतर्गत इस रिंग को रख देते हैं। ये रिंग हो गई, इसको फिलअप कर दिया जाता है। इसको फिलअप करने के बाद से इसको रख देते हैं। इसीलिए यहाँ पर ये देखिए, ये जो स्लॉट बना हुआ है, इसीलिए स्लॉट बना हुआ है ताकि यहाँ पर ये हैंग हो जाए। रखने के बाद से इसके बाद से फिर इसके ऊपर ये जो सेंट्रिक जो रिंग है ये इसके अंतर्गत रख देते हैं। इसके ऊपर ये इसके ऊपर से आती है, ये इस तरीके से आकर के इसमें फंस जाती है, ये इसके ऊपर हो जाती है ये। तो बेसिक जो है इसका इस तरीके से यहाँ पर देखिए, अगर आप इसको समझ पा रहे हो तो ये रिंग इसके ऊपर जाती है, ये स्लॉट जो होता है ये स्लॉट इसके लिए होता है और ये जो रिंग होती है ये इसके ऊपर फिट हो जाती है। उसके बाद से फिर इसके ऊपर बॉल रख देते हैं, रिंग के ऊपर, ये ऊपर वाली इस रिंग के ऊपर बॉल रख देते हैं। ये जो तीन पिन बनी रहती है सपोर्ट करती है, बॉल को सेंटर में रखती है ताकि बॉल इधर उधर ना हिले। और जैसे ही उसके बाद से फिर हम लोग इसके अंदर लिक्विड भर देते हैं। जैसे 100 डिग्री सेंटीग्रेड से नीचे अगर किसी का softening point है तो हम लोग जो है के अंदर अगर इसका टेम्परेचर 100 डिग्री सेंटीग्रेड से ज़्यादा हो आपके मटेरियल का, आपके रेजिन का, तो फिर पानी से काम नहीं चलेगा। फिर उस केस में हम लोग ग्लिसरीन वगैरह टाइप के मटेरियल ले लेते हैं जिसके अंतर्गत वो रेजिन आपकी डिजॉल्व नहीं होनी चाहिए। तो उसके बाद से इसको गर्म करते रहते हैं। गर्म करने के बाद से एक स्टरिंग भी रहती है इसके अंतर्गत, चलाते रहते हैं जिससे कि यूनिफॉर्म इसका टेम्परेचर मेंटेन रहे। और उसके बाद धीरे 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 देखिएगा कि ये बाल निकलना इसमें से चालू हो जाती है। वो सॉफ्टन होगा, रेजिन आपका सॉफ्ट होगा। सॉफ्ट होने के बाद से उस बॉल के वेट से जो है ये रेजिन आपके नीचे निकलना चालू होगी और नीचे वाली जो प्लेट होती है इस प्लेट को ये टच करेगी, ठीक है। तो ये दो इसीलिए दी हुई है ताकि दोनों का टच करने का आप टेम्परेचर नोट कर लें। तो जैसे ये पहले टच कर रही है, ये बाद में टच कर रही है, तो हो सकता है दोनों के बीच में एक आध डिग्री सेंटीग्रेड का अंतर आ जाए, तो दोनों का फिर उस केस में हम लोग एवरेज ले लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ये यहाँ पर टच कर गई है। तो जब ये बॉटम को टच कर ले तो उस समय का जो भी टेम्परेचर होगा, ये एक एग्जाम्पल लिया हुआ है, यहाँ पर 40 डिग्री सेंटीग्रेड है, तो वो टेम्परेचर हम लोग नोट कर लेते हैं। That temperature is the softening point of the resin. इस तरीके से हम लोग रेजिन का softening point देखते हैं। फाइनली आपका solubility, solubility in सॉल्वेंट। किसी भी रेजिन की हम लोग सॉल्युबिलिटी कैसे पता करेंगे कि किस में है। जैसे रोजिन की सॉल्युबिलिटी हमने बोला अल्कोहल में है, ठीक है। एल्किड रेजिन की सॉल्युबिलिटी आपकी अल्कोहल में नहीं है, एल्किड रेजिन की सॉल्युबिलिटी आपकी बेंजीन में है, ठीक है। इस प्रकार अलग अलग रेजिन की अलग अलग उसमें सॉल्युबिलिटी होती है। तो हम किसी भी रेजिन की सॉल्युबिलिटी देखने के लिए हम लोग का क्या सिस्टम होता है उसमें देखते हैं। वैसे तो बेस्ट अगर कोई रेजिन किसी भी सॉल्वेंट के अंतर्गत हर एक लिमिट पर अगर सॉल्युबल है, अर्थात 10% अगर आपने रेजिन का सोल्यूशन बनाया है उस सॉल्वेंट में और उसकी सॉल्युबिलिटी है 50% की सॉल्युबिलिटी है और 80 to 90% की भी उसकी सॉल्युबिलिटी है, इसका मतलब that resin is perfectly soluble in the that particular solvent. लेकिन कभी कभी ऐसा भी होता है कि कुछ सॉल्वेंट के अंतर्गत वो 10% रेजिन का सोल्यूशन तो आपको मिल जाएगा, लेकिन जैसे ही वो 10% से ऊपर बढ़ना चालू होता है 50% पर हो सकता है कि रेजिन अलग हो जाए और सॉल्वेंट आपका अलग हो जाए, सॉल्युबिलिटी ना हो। तो उस केस में हम लोग कहते हैं कि ये रेजिन के लिए ये अच्छा सॉल्वेंट नहीं है, ठीक है। तो हम लोग इसको देखते कैसे हैं, इसके लिए हम लोग क्या करते हैं कि पोलर और नॉन पोलर दोनों तरीके के हम लोग मटेरियल ले लेते हैं, सॉल्वेंट ले लेते हैं। जैसे आप पानी ले लीजिए, ईथर ले लीजिए, क्लोरोफॉर्म ले लीजिए, बेंजीन ले लिया, इथाइल अल्कोहल ले लिया। अगर यहाँ पर आप पोलरिटी वाइज देखेंगे तो वाटर is highly polar, उसके बाद ethyl alcohol is less polar than water but more polar than other material, and then comes the chloroform and then the ether and benzene is highly non polar. तो इस तरीके से आप जो है डिफरेंट नॉन पोलर से लेते हुए आप नॉन पोलर साइड में आप मटेरियल को सेलेक्ट कर लेते हैं। और एक ब्यूरेट आप लेते हैं, टेस्ट ट्यूब लेते हैं, सॉरी टेस्ट ट्यूब लेते हैं। इस टेस्ट ट्यूब के अंतर्गत यहाँ पर एक एग्जाम्पल मस्टर्ड ऑयल का दिखलाया हुआ है कि ये मस्टर्ड ऑयल इस सॉल्वेंट के अंतर्गत एक पार्ट आपका रेजिन हो जाता है। अगर मस्टर्ड ऑयल है तो मस्टर्ड ऑयल ले लेते हैं, 1 ग्राम मस्टर्ड ऑयल लिया एक पार्ट, तो एक पार्ट आपका रेजिन हो जाता है और दो पार्ट आपका ये सॉल्वेंट हो जाते हैं। तो इस प्रकार उसे मिलाते हैं, मिलाने के बाद से हम देखते हैं कि इसकी solubility इसमें है क्या। तो मस्टर्ड ऑयल की जैसे देखा जाए तो ये वाटर है, ये आपका ईथर है, ये आपका क्लोरोफॉर्म है, ये बेंजीन है, ये इथाइल अल्कोहल है। तो इस प्रकार ये सबों में देखा गया। देखने के बाद से जो मस्टर्ड ऑयल की जो solubility मिली, जैसे वाटर में ये पोजीशन बन जाती है, ठीक है, इथेनॉल में आपकी हैजी होता है, ठीक है, क्लोरोफॉर्म के अंतर्गत सॉल्युबल है, ईथर में सॉल्युबल है और बेंजीन में भी ये सॉल्युबल है। तो इस प्रकार जिसमें ये क्लियर सॉल्यूशन बन जाए, बिल्कुल हेजीनेस ना हो, उसमें वो सॉल्वेंट जो है वो उसके लिए, उस पर्टिकुलर रेजिन के लिए सॉल्वेंट के रूप में इस्तेमाल किया जाएगा, and that particular resin is soluble in that particular solvent. तो इस प्रकार हम लोग solubility देखते हैं। Solubility का बहुत महत्व होता है क्योंकि जैसे आप लोगों ने थिनर में पढ़ा था, थिनर में एक ट्रू सॉल्वेंट होता है, एक डाइल्यूएंट होता है और एक लेटेंट सॉल्वेंट होता है, ठीक है। तो true solvent is actual solvent for that, जिसमें कि किसी भी लेवल तक वो रेजिन आपकी सॉल्युबल होती है। डाइल्यूएंट के अंतर्गत वो एक लिमिट तक सॉल्युबल होती है, वो हर लेवल तक सॉल्युबल नहीं होती है। और लेटेंट सॉल्वेंट में तो वो रेजिन बिल्कुल ही सॉल्युबल नहीं होती है। लेकिन फिर भी इन तीनों का मिक्सचर हम लोग इसलिए लेते हैं ताकि हम उसकी प्राइस को, क्योंकि जो ट्रू सॉल्वेंट आमतौर पर होते हैं वो थोड़े से महंगे होते हैं और लेटेंट सॉल्वेंट हम लोग थोड़ा सस्ता डाल करके उसको जो है थोड़ा डाइल्यूट कर लेते हैं, जिससे कि हमारा पर्पज भी सॉल्व हो जाता है और हमारी कास्ट भी कम हो जाती है। तो इस प्रकार हम लोग, ये हमारा महत्व होता है solubility को चेक करने का, और इस तरीके से हम लोग किसी भी रेजिन की solubility देखते हैं।